I am Neha and welcome back to my channel. I am here with a new topic, so let's begin the topic. आज का हमारा टॉपिक है long term potential. इससे पहले हमने पढ़ा था हेब्स लॉ, जिसमें ये जाना कि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन्स में ट्रांसफ़र होती हैं इंफॉर्मेशन। अब हम ये जानेंगे कि किस तरीके से वो इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र होती हैं। तो बहुत सारे टॉपिक्स में हमने पढ़ा कि सेंसेस के थ्रू हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो शॉर्ट टर्म मेमोरी में आती है फॉर ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड्स के लिए, और फिर वो कंसोलिडेट होकर और एनकोड होकर मेमोरी हमारे LONG-TERM MEMORY में कन्वर्ट या ट्रांसफ़र हो जाती है। तो इस ट्रांस मेमोरी जहाँ से स्टार्ट होती है वो उसमें hippocampus बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसको हमने जाना था आ, कौन से टॉपिक में, मेमोरी कंसोलिडेशन एंड hippocampus में बहुत ही डिटेल्स में पढ़ा है, आप ज़रूर देखिएगा। तो ये न्यूरॉन्स हैं जो एक दूसरे से यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहे हैं। इसी तरीके से कुछ ट्रांसफ़र होते हैं जिसको मैं आगे चल के और भी जूम करके बताऊंगी। तो देखते हैं, कुछ ये भी है, एक पिक्चर है जिसमें यहाँ एक दूसरे से ट्रांसफ़र होती हैं। हमारे ब्रेन के न्यूरॉन्स हैं, जब ये एक ट्रांसफ़र हो जाते हैं तो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। ये देखिए, एक ये भी फॉर्म है उन्हीं न्यूरॉन्स के। तो इसमें रिसेप्टर्स होते हैं, इन रिसेप्टर्स के थ्रू, ये इनकी फुल फॉर्म है, इस रिसेप्टर के थ्रू ही एक न्यूरॉन्स में दू, से दूसरे न्यूरॉन्स में हमारी इंफॉर्मेशन जो है वो फ्लो होती है बहुत ही तेज़ी से। तो जो हमारी इंफॉर्मेशन होती है वो ग्लूटामेट के फॉर्म में रहती है, और ये एन एम डी ए का जो ब्लॉक है, ये वे है, ये ब्लॉक रहता है मैग्नीशियम से। बट जब बहुत तेज़ी से यहाँ से न्यूरॉन्स से इंफॉर्मेशन फ्लोज होती है या ग्लूटामेट फ्लो होता है तो उसकी वजह से देखिए यहाँ पर बहुत तेज़ी से ये फ्लो हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्रिक्वेंटली एक्टिवेट हैं। तो इसकी फ़्लो की वजह से ये जो मैग्नीशियम होता है जो ब्लॉक में लगा रहता है ये निकल जाता है और सारी इंफॉर्मेशन हमारे सिग्नल के रूप में यहाँ पर आ जाती हैं। फिर यही मेमोरी हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी में कन्वर्ट होती है और फिर LONG-TERM MEMORY में कन्वर्ट होती है। तो long term potential मैंने विद पिक्चर्स बहुत ही इजीली एक्सप्लेन किया है। आई होप ये आप लोगों को आ, समझ में आ गया होगा। तो इसको थोड़ा सा टर्मली यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन लिख दिया है कि जो long term potentiation potentiation है और और ये जो प्रोसेस है सिनेप्टिक कनेक्शन का between neurons become stronger with frequent activation और ये चेंज करते हैं इन रिस्पॉन्स टू एक्सपीरियंस और ये जो लर्निंग एंड मेमोरी इसी मैकेनिज्म के अंडरलाई आती है। तो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है यहाँ पे कि एक माउस है जो पानी में गिर गया है और वो जब तक किसी प्लेटफॉर्म को पा नहीं जाता है बाहर निकलने के लिए तब तक वो ट्राई करता रहता है, बार बार ट्राई करता रहता है। With repetition the mouse soon learn to locate the platform more quickly और वो बहुत जल्दी से अपने प्लेटफॉर्म को पा जाता है। इसी तरीके से कुछ न्यूरॉन्स भी hippocampus, neurons in the hippocampus are needed for this type of learning learning जो हमारे LONG-TERM MEMORY में स्टोर होती है। तो ये बहुत ही इजी वे में आपको एक्सप्लेन किया है मैंने। आई होप ये टॉपिक आप लोगों को क्लियर हो गया हो। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, देखते रहिए। Thanks for watching.